नमस्कार स्वागत आपका समाचार एक्सप्रेस में मैं आपके साथ नेहा वर्मा आईए आज हम आपको दिखाते हैं एक ऐसे ढोंगी बाबा और उसकी पत्नी को जो अपने आपको इच्छा धारी नाग और नागिन बता कर जंता को बनाते हैं बेवकुफ और उन्हें लूटने का काम करते हैं कहते हैं कि हम कैंसर का इलाज करते हैं कब लगेगी ऐसे नटवर लालो पर लगाम यह है पूरा मामला जनपद मैनपूरी के थाना शेतर किशनी का है उत्तर परदेश के मैन पूरी जीले में अंध्वी वाश का बेहद हैरान करने वाला मामला सामने आया है यहां खुद को इच्छाधारी नाग और नागिन बताने वाले पती पतनी का दावा है कि कैंसर जैसे कई असाध्य बिमारियों का इलाज उसको चूस कर करते हैं देखिए आप कैसे दोनों पती पतनी कैसे चूस कर लोगों का इलाज करने का ढोंग करते हैं हम भी आप किलों का असाने के पतनी का आप मा ये निकाल अध्या है अ मान कांगो, स्क्मा किलो प्रेमी आप क्राइब आप क्राव को चिए जड़का रख को तुद का ऊपका जाएब तुद का पता रहाँ चिए एव इए पूँदा उड प्रेधश दरसल इस जोंगी बाबा का नाम कोमल दास बाप का नाम बाबु राम महराज गंज विधुना जिला औरिया का रहने वाला है लेकिन इसने अपना पूरा जाल मैनी पूरी किशिन में फेलाया हुआ है यहाँ इसने घर में किराय पर रह कर उस मकान मालिक को ही निकाल कर घर को अपने कबजे में ले लिया है और वहाँ अपना धंदा शुरू कर दिया है वहाँ लोगों को बहला फुसला कर किसी तरह लोगों को जहासा दे कर मरीजों को अपने यहाँ बुला कर इलाज की नोटंकी करके इंब से मोटी रकम वसूल करता है जब तक लोगों ने उसको समझ पाया कि यह है तो सिर्फ धोंग करता है और कुछ नहीं फिर उस कुछ लोगों ने इसके खिलाफ अभी तक कोई भी कारेवाई नहीं हुए है ऐसे नटवरलाल हमारे देश में अभी तक बहुत पड़े हुए हैं लेकिन इनके खिलाब कोई कारेवाई नहीं होती है ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं